कि यह पाकिस्तान के अंदर इसको हम बोलते हैं फाइनेंश लॉस आफ फाइनेंशल सॉवरेनिटी के पाकिस्तान आई एम एफ के कहने के ओपर जो स्टेट बैंक को अजाद कर रहा है और स्टेट बैंक गुर्मेंट आफ पाकिस्तान को भी रिस्पॉंसिबल नहीं है जो बाक पाकिस्तान को हर अधारा पारलिमेंट को पाक को रिस्टानन पास की है किसमें जो सुनक के पाकिस्तान जो सब्सक्राइब candle financial भी होना शुरू हो गया है आप इसको किस तरह देखते हैं और इसकी ग्लोबल implications क्या हो सकती है चीमा सब सबसे पहले यह देखें इसको कि यह कल जो एक drama किया गया सेनेट के अंदर मैं समझता हूं कि हर पाकस्तान की पाकस्तानी के लिए वह एक इबरतनाक स्टोरी है किस तरीके से इन हालात में जब एक मेरा पाकस्तान आर्मोस बैंकरप्सी के कारणर पे खड़ा है जिस तरीके से एक ड्रामा नेशनल समली में किया गया इस बिल के खलाफ और उस वकत जो फाइनर्स मिनिस्टर के खलाफ जिस तरीके से अपोजिशन ने खड़े होके कापियां एक दूसरे को पर फैंकी इस बिल की और उन्हों ने कहा कि आप स्टेट बैंक जो है वो आई है मैफ को बेच रहे हैं पाकस्तान बेच रहे हैं और आज उसी अपोजिशन जिनको सेरिट के अंदर थासल है किस टेकनिकल तरीके से उन्होंने जा कि वोड डाले और उन्होंने वो बिल पास कोई मुझे इस वकत जो आपकी इंसाफ की तहरीख है उन पे गिला नहीं है मुझे गिला है जो वी का पोजीशन है जो अवाम के सामने खड़ी होती है तो ए साज़िश की गई है जिस त्रीके से यह आईमेफ का बिल जो है वो पास कराया है अब मैं इसमें थोड़े से उस बिल के जो मैं जो मेरी नजर से वो बिल गुज़रा है उसके कुछ पॉइंट जो है वो आपके सामने रखना चाहूंगा एक तो उस बिल के जरीए गुवर्नर स्टेट बैंक आफ पाकस्तान का तीन साल का जो अर्सा उनकी मुद्टे मयाद है उसको बढ़ा के पाइस साल कर दिया गया उनको एक तो वो खुद आयमेफ या वर्ड ब बत्तरीन उसमें एक्चेंज की गई है वो यह है कि स्टेट बैंक आफ पाकस्तान का जो गुवर्नर है उसको इम्यूनिटी हासल है उसको अग्सेंप्शन हासल है आपके अदारों से नैब से और दूसरा मतलब दर हकीकत यह है कि उसको कुरॉप्शन करने की खुली छुटी दी गई है वो बिलकुल अजाद होगा किसी को ज्वाब देनी होगा और साथ क्योंके मेरा बैक्ग्राउंड लीगल बैक्ग्राउंड है उन्होंने कहा है कि हरको काम कर सकता है उसके पीछे सिर्फ एक चीज़ है द्यानतदारी से हो लेकिन द्यानतदारी को डिफाइन नही ही किया गया हैं आप द्यानतदारी में चाहिए लोड अच्छा अपना शुरू कर देश्यादा वह द्यानतदारी में आपने बचों की 12 बजे उसggil को पेश किया गया किसी तरह उसको जिसको कहते है न पाक्सथान में इस अरा कार्टी के इंदर पुटुझर उन्जीनरिंटीए उस सारे इंजीनियर है किस तरीकह से लूटना है पाकस्तान को उस इंजिनिंग में हर एक के पास पी एच दी है उसी तरह ये जो इनसाफ की तारीक है इन्हों ने सुनात के साड़े यारा बारा बज़े बिल पास पेश किया और अफसोसनाग बात ये है कि उसमें ना गिलानी साथ गए वहाँ पे एक दलावर ग्रूप है व मेरा मकसद इस तरह के लोग हैं आपोजिशन वहां मजॉर्टी में थी बाहर लोगों के लिए ड्रामा कुछ और है लेकिन सुना है वहां पे पैसों की तब्दीली हुई वहां मुफ्तरे प्रदारों ने अपना इंफ्लूएंस अपना प्रेशर यूज किया और पाकस्तानी इसके मुजद और फाउंडर थे अयूब खान और सकंदर मिर्जा अयूब खान दौर में एक श्वेब साथ थे जो फाइनस मिनिस्टर थे वो यहां से वर्ट बैंक से ले जाया गया जो मैं बात आपको बताना चाहूंगो जो मैं हिस्ट्री में पढ़ रहा था कि उन्हों जितना अर्सा वो आपके फाइनस मिनिस्टर रहे वो साथ वर्ट बैंक के में मुलाजम रहे उन्होंने जाब से रजाइन भी नहीं किया था यह आपका माजी है आप चाहे मोहिन कुरेशी आए जो कोई और आए मेरा मकसद एक एक हाइबर्ड स्टेट एक बनाना रपबलिक और इन आज कल के अंडर गिवन सरक्मस्टासे में जब इनसाफ की तारीक जो है वो बिलकुल खत्म हो चुकी है उसमें कोई दम नहीं रहा उन्होंने आपने देखे जिस तरीके से जो टीम है कुछ सो से ज्यादा जो इंपोर्टेड आपके वजीर और मिशीर हैं वो क्या व को जो कि सिर्फ उसका इसका फायदा क्या है कि आइंफ के पैसे आएंगे और उन्हीं पिसंपैसों की बेसिस पे और लोन लिए जा सकेंगे तो ये पाकस्तान के मेरा पहले कमीज उतारी है अब पतलून उतारने की तियारियां हो रही है अब ये इसके लावा कुछ भी के साथ एक बहुत बड़ी ज्यात्ती की यही है यह बिल कि जरी है और जिस टेक्निकल तरीके से मैं यह समझता हूं हमारे बच्छों को पढ़ाना चाहिए यह फ्यूचर में के देखें कि अपने जाती मुफादात में जब यह सेनेट में जाते हैं तो सारे जो करॉप्शन का अलाइस करने वाले हैं किस तरीके से कठा होकर आपका फोल चूसने की त्यारियां करते हैं एक इबरत ना पाकिया था बिलकुत सभी और तारड़ सब इसमें सुर्फ एक अरब डॉलर की बात है तारड़ सब आप यहां पर अमरीका में हूं और हम देखते हैं कि आप लोग क कहीं भी बैठे हैं तो यहां पर लोगों की क्या फिलिंग्स आती है कि वो अश्राफिया वो लोग जिन को चुनके आप पार्लिमेंट में बेचते हैं और जिनके आपकी फैमिली और आप लोग इनको सपोर्ट करते हैं इनको वोट करते हैं और आप जब जो फर्स्ट करते हैं और इसे आब जब लोगों में घूमते हैं तो फिर इस तरह के जो लॉसौफ फाफीनिशल सफ्राश में यहां ओता है यह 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 जो आप आककस्टान सब्सक्राइब किस तरह के सब से पहले तो पाकस्तानी डैस्पोरा अगर कंपेर किया जाए तो दूसरे डैस्पोरों से काफी पीचे है चाहे उनकी पूटिकल इनवालमेंट हो चाहे उनकी एजुकेशनल qualification standards हो दूसरा पाकस्तान से आयोते हैं पाकस्तान में उनकी पूटिकल नशोन महाँ होती क्यों कि जिस तरीके से आपने देखा होगा कि पार जाहरे पाकिस्तान के लोगों ने पाकिस्तान से तर्विए ले यह उसमाहूल से तो पाकिस्तान में कितनी जमूरियत कितनी कामयाव है ना होने के में भारत को देखते हैं इडिया को देखते हैं मैं दो पिछले दो दिन मेरे लिए बहुत मुश्किल थे कि आपका नंबर 140 है और भारत जो है वो पचासी पे हैं दो साल से और साइज में आप से तीन कुना ज्यादा बढ़ा है कुरॉप्शन वहां भी मौझूद है लिकिन आपका DNA आपकी आदाद आपकी हर चीज उनसे मिलती है आप हर चीज में उनका मुकाब्ला करने की कोशिश करते हैं उन्होंने से शोरेंड़ लिया है अप कहते हम डरोन से उसको करेंगे आंगे अन्होंने लिये हैं आपको चैना giant ऑप चिज कर दे नियों कुरॉप्शन थम्रप्शन में क्यों झालिस निकरते जैश शंकर प्र आप पालिसी में क्यों किउन करते जैय कर oyster क eld मारतिरल च्ट्र impaired नाक्ट साथ करते हैं लेकिन इस पे क्यों नहीं करते हैं आप GDP में करते हैं महिंगाई में हर चीज का हलाकि वो बिलकुल एक टोपी ड्रामा आप दिखाते हैं लोगों को आप उनके साथ उनकी आमदने नहीं प्लास बेवगोफी और अब तीसरी चीज़ लग रही है दःशतगर्दी ये थीन चीज़े और मेरा ख्याल है यह वाई प्राड़क्ट है दैश्टकर्दी उसकी वज़ा यह है कि आप हर चीज के साथ कंप्रोमाइज करते हैं आप कमजोर हैं आप तेजर्बाकार नहीं है आपने इंपोर्टेट बच्चे अकठे किये हैं और आप अभी तक गर्वर्वर्वर में लीडर आएं जो हमारे मादरे मिलत मादरे मिलत मा होती है और उसके कपड़े ना वो फाड़े को उसके उसके बेतरी की तरफ सोचे तरफ यह बताएं कि यह तो अब जारी बात है अब लोगों को हम देखते हैं काम करते हुए मेनत करते हैं और पीछे मादरे मिलत के साथ क्या हो रहा है अब आप क्या समझते हैं जितनी polarization पाकिस्तान में है जितनी सियासी जमाते हमें गसीट रही है एक जमात कहती है मेरे पास हल है दूसरी जमात कहती है मेरे पास हल है लेकिन हल तो किसी के पास नहीं है क्या ये वक्त आनी गया कि एक national level पे एक सोच हो जिसमें सारी कौम और मुल्क कठा हो यह नहों कि हम एक जमात को प्रोच नहीं हो सकता तारड साब जिससमें सारी नेटरशिप सोच के मिलके बैठे और इस तरह के चैलेंज ज्को दीठेढ़ जिसमें आप देखे नरेंदेरा वोदीर पूरी दुनिया में जा कि जिस तरह एक वो काथे हैं कि इंडियन अवाम कोaponfidenc दिया है हमारे Prime Minister जाते हैं तो वो सिर्फ अपनी बात करते हैं। बाकियों को वो गाली देते हैं। वो जाते हैं तो वो आपको अपलिफ्ट करें ये नहों कि हम एक दूसरे अपने आपको अपलिफ्ट करें और मुल्क पीछे रहे जाए इसके उपर काम नहीं होना चाहिए या क्या किया जा सकते हैं नेशन सब्सक्राइब नेशनलिजम आपका अगर नहीं है पाकस्तानियत आप में मौझूद नह लेकिन उसके अंदर आके खांसाब कहा गए कि मैं जाते हैं नौाज श्रीफ से एर क्रडिशन डिशन डिवा को यार जो अमेरिका ने एक बैठा है अमेरिकन डैस्परा उसको क्या फरक पड़ता है आप ऐसी दो या ना दो यहां आयो बात करो कौम की इस्लाम की बात करो ही एक बड़ी बात है कि यहां पर पर्सनल रिलेशनिशिप बनाने आते हैं लोग हमारे सियासतदान और उसके अब मैं जो अगली तरह बात अगली बात आपसे करना चाहूंगा एक स्टूटन प्लिटिकल साइंस चीमा साब इस वकत पाकिस्तान के अंदर सबसे बड़े एक खतरा जो है वो आपकी पाइटियां खतरा नहीं है आपका क्रॉप्शिन का ऐलाइस बन चुका है उस इसारे अगर उनने काम करना तो कर सकते हैं करना चाते नहीं है कुरॉप्शन का एक अलाइंस है जब तक वो अलाइंस नहीं तूटेगा कुरस्ता नजर नहीं आएगा लेकिन मैंने जब यह कल आपका स्टेड बैंक आफ पाकस्तान का जो बिल जब मैंने पड़ा है तो खुदार आप यह सोचें कि आपके सी पैक के बिल को जिस तरीके से न कि डिक्टेटर शिप एक डिक्टेटर जो हो यह बिल्कुल इग्जैक्ली उसी साइट पे लेकि जा रहा है कि क्योंकि यह सिस्टम इस गोई टू कॉलाप्स बाइद कॉरॉप्शन और उसके बाद को बंदा दूसरा आएगा डिक्टेटर आएगा वही इस चीज़ को फिक् थिमा थाप आपने सिदार्टी निजाम का तेभ्ए कर लिए आपने मार्शला का तेभ्ए कर लिए आपने निजाम मुस्तफ़ा के नारे लगा लिए आपने बगार जमाती एलक्शन करा लिए deal not अर्ह कौमियत है नैशनलिजम है ना खौफ खुदा है लेकिन यह यह मैं तो ऐसे पाकिसानी अमेरिकन कहते हैं मायूसी गुना है लेकिन कई दफ़ा मायूस होता हूं कि वो मर्दे मौमन मर्दे हग कहां से आएगा वो पाकिस्तान के अंदर से ही आना है बाहर से बाहर से जो लोग तिंटर से लेकि आप जाते हैं वो तो लंदन होते हैं केनेडा बेस होते हैं वो वापस आ जाएंगे इस वक्त जिस तरह करें निकलने वाले भारी बरी आफ निकलेंगे सारे टंगली से बीडिन होगे लेकिन यह के इस व्होर का की तफ़ा कोन राइन करेगा वो इस हमें इस corruption से बेरारवी से बद्यानती से बई हमानी से हमें निजार कौन कौन लीड करेगा हमें इस इसा open question mark बिल्कुल सही कहरें तार सब ये बिल्कुल एक open question mark है और जिस तरह आपने कहा कि ये आपको local solution चाहिए लोकल लीडर्शिप चाहिए हमें ये important चीज़ें बंद करनी चाहिए और सारे नजाम हमने देख लिए हैं एक दफा पाकिस्तान का सोच के भी देख लें शायद हमें जो है वो पाकिस्तानियों को और पाकिस्तान को रही नहीं रा मिल सके बात तो आज हम करेंगे state bank of Pakistan का autonomy bill तर यानि ये कि 42 और 57 ये थी ratio लेकिन opposition के कुछ मेंबरान जो के absent रहे वो आये ही नहीं और उसके बाद ये bill पास हो गया इसमें किसकी क्या साधिश थी क्योंकि IMF का जो plan है वो ये तर्मीम किये बगएर पूरा नहीं हो सकता था IMF की तरफ से ये दर्कार था कि उनकी ये डिमांड थी कि ये किया जाए तर्मीमी एक्ट लाया जाए और वो हो गया अब जाहर है कि कोई फोन करेगा और कहेगा कि आपने नहीं जाना तो कैसे जा सकता हो बंदा तो वैसे फवाज चौरदी ने इसके मुतालिक बिल्कुल ठ ठीक ठोक बजाके का है जो इनको क्रिटिसाइस किया है ऑपोजिशन को मैं आपके सामने अभी डिटेल सकती हूं कि हुआ क्या है तर्मीमे बिल्किया है और इसके बाद किस तरीके से IMF का पूरा कबजा होगा और क्या क्या चीज जो है वो हकूमत या सियासी मदाखलत से इस को आजाज जो किया गया उसमें क्या शामल है अब आते हैं उस तर्मीमे बिल की तरफ हुआ कुछ यू है कि देखें इतना फर्क था मेंबरान में कि ये 42 और 57 ओपोजिशन के पड़ी आसानी से जो है इस बिल को रोका जा सकता था और पास उने से बचाया जा सकता था यानि पास नहोता ये बिल लेकिन आप जानते हैं क जब फोन जाएगा और कहा जाएगा कि ये तो आपने जो है वो गाइब हो जाना है या आना ही नहीं है या फिर ये कि आपने वोट देना इसकी हक में या आपने वोट नहीं देना इसकी हक में जिस तरह के इस से पहले ये तनकीद की जाती है कि हकोमत ने जो भी बिल पेश क का मकाम है तो यह जो नारे है ना स्लोगन नो कॉन्फिडेंस वोट लाएंगे हम इमरान खान को दार देंगे बिलकुल छूट है बिलकुल लब कल के बाद बिलकुल ऐसी लग रहे है कि बिलकुल गलत है मैं कोई ऐसा लवस बोलना लगी थी बगवास लेकिन मैं यह नहीं कहू होगी थी तो अगले दिन उसके उसमें ताजियत के लिए गए बेते और का गया कि यह तो बड़ा जरूरी काम था कैनि यू इमेजिन के आपकी ड्यूटी पाकिस्तान का एक इतना बड़ा बिल पास हो रहा है जिसमें के स्टेट बेंक ऑफ पाकिस्तान को आई एमेफ के तह बलके इसके लवा और भी कुछ देख बहुत कुछ देखने को मिला मसलां यह के और भी जो कुछ अरकान थे एक तो बाहर थे कहा जा रहा है आउट अफ दी कंट्री फिर कई ऐसे थे जो थे वो चले गए गाइब हो गए ऐसा भी हुआ तो यह सब कुछ जो खिटड़ी पकी यह वही है बिलकुल वही खिटड़ी है जो इससे पहले पकी थी कई एक बिल जब मनजूर हुए थे तो मसद्दिक मलिक ने बिलकुल सही बात किये उन्हों ने का कि स्टेट बैंक का बिल पेश हुआ और ऑपोजिशन खास तो पर लीडर ऑफ दी ऑपोजिशन यूसफ रज का गुलाम बना दिया वो तो खैर जब आपने आए मैं प्लैन लिया है तो गुलाम तो तभी बन गया अच्छा यह जो बात की जा रही है कि देखें इसमें जो है किस तरीके से मैं आपको कुछ थोड़ी से डिटेल बताए देती हूँ इतना जो यह बिल है इसकी इतनी 1956 जो है वो मतारिफ कराई गई है SPP Act 1956 और इसमें अब यह होगा कि जो हकूमत है गर्मेंट है वो स्टेट बैंक और पाकिस्तान से करजे नहीं ले सकीगी लोन नहीं लेगी अच्छा तो होगा क्या क्योंके जाहर है कि जो सियासी मदाखलत है स्टेट बैंक में वो खत्म हो गी लेकिन सियासी मदाखलत खत्म करने का जो सिर्फ नाम लिया जा रहा है बात यह कि पाकिस्तान की मदाखलत स्टेट बैंक में खत्म हो जाएगी और IMF इसको चलाएगा अगर आप कान इदर से पकड़ें या उदर से पकड़ें तीक है अब होगा क्या कि जो पाकिस्तान क कुछ शामिले सकills के यदर जिसके उपर हम कोशिश करेंगे किसी हम एक्सपर्ड को भी ले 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 इस तरीके से और बात करें अगर कोई आप कहते हैं कि कोई अच्छी बात तो हम उससे बात करने कोई मसला नहीं है लेकिन जो लोग जो हकूमती लोग यह कह रहेंना कि ये त चिसको मैं इंडोर्स करूँगा उन्हें का कि जो ऑपोजिशन का हाल है ना वो तो मैं परिशान हो कि कहीं ऐसा नहों यह एक दूसरे का कपड़े पाड़ ले यह जो खाब देख रहे हैं तो कहीं एक दूसरे के कपड़े ना फाड़ ले और मौला ना फजल रह्मान अपना ज की वज़ा यह कि उन्होंने करके दिखाए उन्होंने का हम पास करवा लिया लेकिन अगर मैं अब यह कहूं कि यह जितने भी लोगों ने मिलकर वो हकूमती हकूमत गर्मेंट और वो तमाम मेंबर्स जो एपसंट थे इन सब ने मिलकर जो किसी के इशारे के ओपर जो रहे नहीं आए इन सब ने मिलकर जो यह बिल पास करवाया है तो इनको क्या अब हम इंडियन एजेंट कहें हम यहूदी एजेंट कहें या हम क्या यहूद नसारा की हम कोई साधिश कहें या हम यह कहें कि यह सब रासी मिल गए यह रा की साधिश है क्या कहें इसको बलब यह तो बिल्कुल मूँ खोल के मूँ फाड के हर एक को ये कह देते ना जरा सी कोई तनकीद की जाए कोई इंसे इसक्तिराफ कर लिया जाए तो फॉरन जो है ये एजेंट का लेबल लगाते हैं इनको अब क्या कहा जाएगा कि जिन्होंने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को बेश डाला तो आपको हम क्या कहेंगे आपको भी हम कोई एजेंट ना कह दें यही होना चाहिए तो यह है किस्सा यह है सारी सिच्वेशन लेकिन इसी के दौरान एक और दिल्चस्प खबर जो आई वो यह थी कि प्राइम मिनिस्टर कब डेर साल रह गया आप जानते हैं इस डेर से दो साल मैं उन्होंने काया कि कोई और धमाका भी किया जाए क्योंकि उन्होंने अपने तमाम जो है ना मेंबर्स आप सोचिए उनने काया हमने बड़े इच्छे तरीके से डिलिवर किया है आप बिलकुल धडले से जो है वो इसमें जाएं ये जो बलदियाती इंतखाबात हो रहें कोई प्राबलम नहीं आप जाकि लोगों को बताएं आपको आपकी जीत होगी ये उनका कहन है मेरा कहल है कि जिनको वो कहरें ना आपने डिलिवर किया धडले से जाएं उनको लोगों के पास बेजने से पहले किसी नफसियाती डॉक्टर के पास बेजने अचा जी जो तबदीलियों की खबर आ रही है वो कुछ इस तरीके से बड़ी इंटरेस्टिंग है इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि कहा ही जा रहा है कि जो कैबिनिट है उसमें कुछ रीशफलिंग करने की बात हो रही है और प्राइम मिनिस्टर ने ये सोचा है कि कुछ रीशफल कर दिया जाए अब वो जो हो रहा है कि फवाज चौधरी के पास क्योंकि आप जानतें information ministry है तो उनकी information ministry जो है लेकर उनको defense ministry जो है देने के कुछ खबरें आ रही है कि उनको defense minister बना दिया जाए और जो information ministry है वो शेख रशीद को दे दी जाए अब शेख रशीद साहब जो है उन्होंने इंकार कर दी उनका ना भाई मैं तो ने लेने का सोचें ज़रा अब शेख रशीद साहब वजीर दाखला होम minister वो बनके बैठे हुए है आप उनको कह रहे है होम ministry से आप ज़रा थोड़ा information की दरफ चले जाए वो तो किसी कीमत पर कबूल ने करेंगे खबर यही है कि उन्होंने कहा है कि नहीं मैं इसको accept नहीं करा अच्छा और फिर जो home ministry है वो परवेश खटक को देने की बात हो रही है कि उनको बनाया जाएगा home minister आपको याद है ना कुछ दिन पहले वो बड़ा सक्त नाराज हुए थे हमने उसके पर प्रोग्राम भी ची था काफी बात हो ली थी जसमें उन्होंने कहा था वह दू बड़ा खड़े हो गै था उन्होंने कहा था जी मैंने आपको वोट दी आए यंदा वोट नहीं हowanie नहीं है तो देख लें उसका आसर क्या हुआ उसका असर यह हुआ जो पर्वेस हटक साहब है उन्होंने का चड़ो डेर साल रहे गये और दो साल इसमें पर्वेस खटक साहब को होम मिनिस्टर बना दो तो अब देखते हैं कि शेक रशीद और पर्वेस हटक में कौन जीता है बड़ी जिबर्दस्त है यह लड़ाई, इसमें देखते हैं किसका पलड़ा भारी रहता है, शेक साब जो हैं, वो, इन्फरमेशन वैसे तो शेक साब पहले इन्फरमेशन मिनिस्टर रह चुके हैं, किसी हकोमत में, और उनका काम क्या होता है, वो हो मिनिस्टर बन कर आएं, या का दिल करता है, वो कह देते हैं, बोल देते हैं, लेकिन इस मरतबा जो है, अब उनको जो, देखें न, होम मिनिस्टर होंगे, तो बड़ा करीबी तालुक रहेगा, एक जगा से, आप जानते हैं, सारे काम जो है, उन्हों ने करने होते हैं, तो इन्फरमेशन मिनिस्टरी मे मतलब आपको कोई इसका फाइदा ना सारा है, मुझे तो इसका कोई, समझ में नहीं आ रही है, आप ये कहें, अच्छा, इसमें कुछ अडिशन की भी बात अ रही है, अब यह तक मेरे पास वो ख़बर नहीं है, कि एड किसको किया जा रहा है, क्योंकि ये कहा जा रहा है, क इनको शायद सी ओफ कर दिया जाए है और बाई बाई टाटा और उनकी जगा दो तीन को और शामिल किया जाए एक कोई के पी के से बताए जा रहे हैं एक दो हैं जिनको फारिग किया जाएगा तो वो नाम हम सामने आएंगे तो जरूर आपके सामने रखेंगे लेकिन हुआ हम ने State Bank of Pakistan को IMF के मिलकियत में दे दिया है, अब वो उनको चलाएंगे, उनका जो दिल करेगा, जो चाहेंगे, गर्मिन्ट आप पाकिस्तान महां से करदा नहीं ले सकती, और क्या क्या कुछ नहीं कर सकती, वो जैसे जैसे हमारे पस डिटेल्स आएंगी, वो भी हम आपके साम दिया गया, समझ नहीं हा रही कि वह एक एक चीज़ आप क्या दे रहे हो, मतलब एकटा दे दो तो चलो काम असान हो जाएगा बजाए इसके कि आप एक एक चो मतलब करके कभी मोटर वे देनी हैं, कभी एरपोर्ट देना है, कभी यह जो है, मतलब मुक्तलिफ किसम की चीज हैं, बही कटी दे दो तो आपका काम भी असान हो जाएगा और वह भी बार बार क्या अपने पास, मतलब वह इसाब किताब रखेंगे, क्या रहे, इन्होंने यह चीज़े दी और यह अभी रहती हैं, तो खान साब ने क्या, मतलब यह आप लोग उने स्टेड बिंग, स्टे जो काम करते हैं, तो यह उनके हवाले कर देते हैं, उससे पहले उन्होंने स्टेड बिंग को रजा बाकर साब के हवाले किया था, रजा बाकर साब भी इंप्लाएं हैं, आई मैप के, और अभी जो है, वो गवर्नर स्टेड बिंग हैं, तो उन्होंने पहले स्टेड बिंग पाकिस्तان का सबसे बड़ा बैंक है तो उने का यार Interesting Hil хотел है इतना बावा कंदों फे इतना बड़ा बोच्श क्या उटाऊंगा हान साब को ऑन ने का क्या में है विस आ इसा करते है सिद्थज़ सीद दे रहते हैं YOU को तो बिर्तो तो बिसमिल्द यही करते हैं और मतलब कर दो. तो उसने का के लिए व श्की यह बैए को कोई मतलब बिल लेक्राँापड़ीगा और वह सारा मतलब बाथ वह फी सूण करना करो मैं करदे सा तो खान साब ने फिर खैर इसको उसके लिए जो amendment bill है इस ट्रेड बेंक amendment bill के नाम से वो लेके आए खिर हमारे opposition के लोगों ने भी बड़ा शोर शरावा किया कि यार बेज दिया बेज दिया पाकिस्तान बेज दिया बेंक बेज दिया तो मैं गया जब पाकिस्तान बेज दिया तो फिर बेंक की क्या यार अवकात है मतलब वो तो एक अधारा है एक मुलक का खैर उन्होंने शोर चरावा तो बहुत किया लेकिन पता नहीं आपस में वो भी साथ मिले थे या कोई और कहानी थी लेकिन नेशनल इसम्बली से हुआ और उसके बाद स्टेट उसका सिनेट में बिल आया सिनेट में जो आप़ोजिशन के वोट थे वो फोटी टू थे और जो हकूमत के वोट थे वो फोटी त्री थे एक वोट के मार्जन से उन्होंने बिल जो है वो पास करवा बड़ी मुबारिक बाते भी थी याने है अहरां की एक बात पर जो बड़ी मतलब होती है विए से वह खैर अब होनी नहीं चाहिए यार अब तो आदत हो जानी एक अुछा जाए लेकिन पिर भी हो जाती खैर है यार कोई नहीं और का हुआ है कि यार आए में वेड़े फालो आप जो भी कहेंगे हम आपके सामने जह से कहते ना सर्य तस्लीम खम जिसको कहते हैं तो हम हाजर हैं और हम किड़े होंगे तो उनों ने का कि यार चलो यह मतलब तोड़े-तोड़े करे के는 यह इदारें हम दे देते हैं बलकि कुछ लोगों ने तो कहा कि यार ये आप जो है ना इस इंडिया कॉम्पनी जिस वक्त पाकस्तान और इंडिस्तान अलग नहीं हुए थे पार्टेशन नहीं हुए थी और सब कॉंटेनंट था तो इस तरह की कॉम्पनी थी तो उन्ने का कि ये इस वक्त इम्नार्खान न्याजी साब उसका जो रोल है वो प्ले कर रहे हैं हो सकता है और हो सकता है ना भी हो लेकिन हमें तो ये नजर आ रहा है कि हाँ यार खान साब जो है वो कहते हैं कि यार मैंने मदीने की रियासत का जो खाब देखा लेकिन मदीने की रियासत की तरह मैं भी नही चाइना वाला सिस्टम का खाब भी देखा उन्होंने टर्किश सिस्टम का खाब भी देखा और कहा भी कि मैं करूँगा खाब भी देखा और पिर जाकते हुए में भी ये बात कही पिर उन्होंने का कि अमेरिका का सिस्टम ये बहुत अच्छा है वो वाला कह दिया मलेशिया क system उन्होंने कह दिया इरान पतनी गए ते या वैसी पाकिस्तान में इनको खाब आये था तो सुबा उटे उन्हें उन्हें का यार इरान वाला system बहुत अच्छा है तो अब कहा सुधियरेविया वाला सोरी चे यह यहने मुलकों के जो systems है जो बिलकुल opposite एक दूसरे से वो कहा ता हिम्रान खान साब ने कि यार यह वाला जो system है पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा है अब मुझे नहीं पता कि यह कौन सा वाला system है जो अभी यह state of Pakistan को दिया है यह पते हैं इरान ने किया था मलेजिया ने किया तर्की ने किया अमरीका ने किया या सुधियरेविया ने किया या सोरी चाइना ने किया तो अगर यह खान साब भी बहतर बता सकते हैं और हो सकते हैं बता भी दे किया यह मैंने किसी किसी वज़ा से कि यह एम खुबसूरत नजम पड़ी थी कि नशेई ने मेरे मुलक को बेच डाला तो मतलब ये नहीं है खान साथ कहता है या आप लोग मेरे बारे मेरे ओपर इस तरह के जिसे कहते है शकूक और शुभात रखते हैं ये घलत है मेरे बारे में नहीं मैं करता हूँ लेकि मैं बड़ा हात मारता हूँ य cradle है जिस तरह ये कर दिया इस तरह के और जो बड़ी-बड़े अधारे थे उसको मैं दे रहता हूं और उसकी वजगा है उसकी वज़घए है खान साथ कहते है कि या मतलब मैं कहता हूँ कि यार यी जो पकस्टानी कौ हम है ना इनके उपर से बर्डन को काम किया जाएं बात वे से सभी है बर्डन तो काफी है लेकिन हमारे उपर स्टेड बेंक का बर्डन नहीं है हमारे उपर खान साथ शायद आपको नहीं पता क्योंकि आप कहते कि महंगाई तो नहीं है और महंगाई कहते हैं तो पर मैं उसका television है state bank है और भी हैं काफी सारे खान साब नजर बड़ी गहरी रखी होती है से नहीं बैटे होते है कि मतलब वो कहते है ना मैं तो office में बैटके इदर उदर देख रहा हूं उस दिन वो तक्रीर में अपनी कैर आता जजबाती हो गयते है वैसे वो तो वैसे नहीं देखते है वो मतलब जिसे कहते है ना वो हमारे Da खा कहे हैं क्या आप लोग सोचे कि यार खान साब आगे हैं और और उन्हों है कोई बैड़ा घर कर दिया मौलाना साहब कर नहीं पर जी पते नहीं किया क्या कहते हैं और कहते हैं मेरी कुर्सी जो है करते है वह जिनीकी कुर्सी ती वह नहीरी तो आपकी तो कुर्सी है नहीं तो आपकी केसे रहेगी главное साथ बाते बड़ी कमाल की करते हैं खर कुर इनोंने बात oורबी की यारr आपने जिस वक्त economy को ختم کر دیا پٹا بٹا دیا لٹا دیا اس کو بلکہ بٹا کیا دیا تو اس کے بعد آپ کہتے ہو کیا ہماری سیکیورٹی ٹھیک ہے ہماری سورنٹی یہ کیا معنی رکھتی ہیں یہ چیزیں اور یہ بات کافی ٹھیک ہے مولانا صاحب سے اختلاف ہو سکتا ہے بہت ساری چیزوں پر فلور ایمان صاحب سے لیکن بہت ساری باتیں ان کی ایسی ہے کہ بڑی مطلب جسے کہتے ہیں بڑی مزیدار اور ٹھیک کرتے ہیں وہ انہوں نے کہا جب آپ کی اکانومی نہیں رہی جب آپ کا بینک جو آپ کا پورا مطلب آپ کے نوٹ چھاپنے سے لے کر ساری منٹری پالیسی کو وہ ڈیل کرتا ہے ٹھیک ہے اگر وہ نہیں رہتا تو پھر باقی چیزوں کی آپ کے پاس کیا ایسی رہتا ہے بلکل میں بڑا مطلب اس بات سے مولانا صاحب کے بلکل میں سہمت ہوں اگری ہوں میں اس بات سے کہ انہوں نے یہ بات بلکل ٹھیک کہی کہ جب ہماری اکانومی نہیں رہتی تو پھر ہماری فورن پالیسی یا پھر ہماری باقی پالیسی صرف نام تو ہم اس کو دے سکتے ہیں لیکن اس کا کچھ ہو نہیں سکتا لیکن خیر خان صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ ریاست مدینہ کے جو پانچ سالتے اس میں کچھ بھی نہیں ہوا تھا یعنی وہ کہتے ہیں ترقی نہیں ہوئی تھی لیکن خان صاحب آپ تو چائنہ نے بھی ترقی کر لی سعودہ اربیہ بھی کر رہا ہے ملیشیا نے بھی کر لی ترکی نے بھی کر لی امریکہ سپر پاور ہے پتہ نہیں ہم کون سی پاور ہیں یہ بات بڑی مطلب احران کرتی ہے اور ہم سننے کے لیے انتظار کر رہے ہیں کہ خان صاحب یہ بھی بتا دے کہ ہم کون سی پاور ہیں تو اکانومی آپ نے زبردست اس کے بعد فورن پالیسی کیا بات ہے ایکسلنٹ پھر اس کے بعد اس طرح کی اگر آپ لون وغیرہ لیتے ہیں جو باہر سے فورن ڈیٹس جس کو کہا جاتا ہے اس میں بھی کمال زبردست ایکسلنٹ اچھا کرپشن کیا بات ہے ون فورٹی نمبر مطلب اس میں بھی آپ نے سب کو پچھاڑ کے رکھ دیا کیا بات ہے زندہ بات تمز اپ فور یو اور کیا کیا چیز ہیں یار مطلب گنتی میں آئے تو شاید یہ تو ویڈیو بہت چھوٹی پڑ جائے گی اور ایک پوری لسٹ ہے اس کے لیے مجھے ایک الگ سے لیپٹاپ رکھنا پڑے گا اور اس میں پھر وہ پوری ڈیٹیل جو ہے کہ یار کیا کیا مطلب خان صاحب جو ہے وہ بیچ چکے ہیں اور کیا کیا جو ہے وہ بیچنے کے لیے تیار ہے اور کیا ابھی ان فیوچر جو ہے ان کا ارادہ ہے کہ یار یہ ہے یہ ہے یہ ہے یہ ہے یہ کر کے اس کے بعد میں کہوں گا یار میں نے اپنا جو مشن تھا وہ کمپلیٹ کر لیا وہ بشک اس کو کسی بھی ریاست کا نام دے دے وہ ریاست مدینہ کہتے ہیں یہ ان کی اپنی سوچ ہے کیونکہ اس پہ کوئی پابندی نہیں ہے اور نہ ہم کسی کی سوچ پہ پابندی لگا سکتے ہیں تو اس وجہ سے جس طرح ہماری اپنی سوچ ہے اس پہ ہم کہتے کوئی پابندی نہ لگا تو ہم بھی کسی کے سوچ پہ پابندی نہیں لگاتے لیکن اینڈ میں یہ ہے کہ خان صاحب ہیں لگے ہوئے دبا کے اور وہ ہاں سوری وہ کٹے بین سے وہ چیز میں بھول گیا تھا وہ بھی خان صاحب نے کہا تھا اور انہوں نے پرائم منسٹر ہاؤس کی پرائم منسٹر آفس کی بڑی ساری گاڑیاں بھی بیچی تھی اور کہا تھا خان صاحب نے کہ اس سے بھی بڑا پیسہ اکٹا ہوگا اور پرائم منسٹر ہاؤس کو اس نے کہا تھا کہ میں ایک یونیورسٹی کے طور پر اس کو استعمال کیا جائے کہ میں یونیورسٹی کے لیے اناؤنس کرتا ہوں تو یہ ساری چیزیں وقتاں فوقتاں دل کرتا ہوتا ہے ہم لوگوں کا بھی کیا رہا ہم خان صاحب کو بشک کوئی دیکھے یا نہ دیکھے پتہ نہیں خان صاحب بھی دیکھتے ہیں کہ نہیں دیکھتے ہیں لیکن ہمارا کام ہے خان صاحب کے ارگر کے لوگ کوئی کارندے کوئی درباری کچھ تو پیادے دیکھتے ہوں گے کہیں نے کہیں جاتی ہوگی خیر anyway بس میں نے کہا کیا آئی ایم ایف کے ساتھ سعودہ تیہ ہو گیا تو میں نے کہا یہ خوشخبری جو ہے وہ پاکستانیوں کو بھی اور ساتھ میں ہندوستانیوں کو بھی اور جتنے انگلستانی جتنے بھی ہیں سب کو میں نے کہا کہ یہ خبر دے دوں کہ بات پک کیوں ہو گئی ہے سٹیڈ بینگ آپ پاکستان کی آئی ایم ایف کے ساتھ تو اب ہمارا کیونکہ کہا تھا نا خان صاحب نے کہ لوگ باہر سے جوبز کے لیے آئیں گے باکر صاحب اس کی ایم ایف کی جوب کر کے وہاں بھی چلو تنخواہ لگی ہوئی ہے لیکن اس نے کہا یار کیونکہ پاکستان میں جوب ذرا زیادہ بہترین مزے کی ہوتی ہے تو اس لئے وہ انہوں نے کہا کیا پریارٹی پاکستان ہے یہ آئی ایم ایف آئی ایم ایف تو چھوٹے موٹے ادار ہیں کرتے رہیں گے ان کے ساتھ یہ تو پھر ہمیں پاکستان کے اندر اگر جوب ہم نے کر لی تو کہیں پہ بھی ہمیں جوب ملتی ہے